और Madhya Pradesh लोक सेवा आयोग यानी एमपीपीएससी की भर्ती प्रक्रिया में देरी से अभ्यर्थी नाराज है, जिसके चलते ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर सहित कई जगहों पर अभ्यर्थी इसके विरोध में उतर आए हैं और Social Media पर हैशटैग एमपीपीएससी लापता Trend कर रहा है। तस्वीर आपको दिखा रहे हैं और ऐसे में लेट जो है उसके चलते हुई है परीक्षाएँ और तस्वीर आपको दिखा रहे हैं ग्वालियर और अलग अलग जगहों की तस्वीरें। यहाँ पर प्रदर्शन लगातार जारी है, पोस्टर तख्ती लेकर अभ्यर्थी विरोध जता रहे हैं। एमपीपीएससी में देरी का, एमपीपीएससी भर्ती प्रक्रिया के देरी का विरोध यहां पर अभ्यर्थी कर रहे हैं। और MP में चुनावों के बीच इन दिनों Social Media पर हैशटैग MPPSC 2019 2019 लापता Trend कर रहा है। दरअसल MPPSC 2019 की भर्ती प्रक्रिया चार साल से लंबित है और अब इसको लेकर प्रदेश स्तर पर प्रदर्शन शुरू हो चुका है। चौक चौराहों पर MPPSC 2019 लापता के पोस्टर लगाए जा रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर खुद अभ्यर्थी तख्तियां हाथ में लेकर विरोध दर्ज करा रहे हैं। अभ्यर्थियों ने देरी के चलते मानसिक रूप से बीमार होने का आरोप लगाया है। इसके पीछे ओबीसी आरक्षण और कोर्ट के चक्कर को अभ्यर्थी एक बड़ा कारण बता रहे हैं। तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। कोर्ट द्वारा रोस्टर प्रणाली से आए रिजल्ट को संशोधित करने के बाद उसके बाद आयोग तीन महीने से विधिक राय ली जा रही है, यह कह रहा है। तो राज्य सरकार MPPSC 2019 के एक हजार नौ सौ अठारह बच्चों का मेंस क्लियर हो चुका है। ओबीसी आरक्षण और रोस्टर की वजह से भर्ती प्रक्रिया लंबित है।
लगभग चार साल हो चुके हैं। ये 2019 का प्रोसीजर है और हम लोग लगभग 1918 स्टूडेंट हैं जो इस पूरे दौर में मानसिक और आर्थिक रूप से बहुत परेशान हो रहे हैं, पर अभी तक कोई हम लोगों की सुनवाई ही नहीं हो रही है।
अभी तक आयोग का इसके द्वारा स्पष्टीकरण नहीं दिया गया है और ना ही उसने कोई प्रोसेस फॉलो किया है। वो माननीय न्यायालय के निर्णय का वेट कर रहा है कि फाइनल रिजल्ट कब तक, फाइनल केस कब तक सॉल्व होगा। लेकिन अगर न्यायालय के मानकों के रूप में देखें तो आयोग चाहे तो 14 परसेंट जो ओबीसी रिजर्वेशन है उसके आधार पर हम लोगों के इंटरव्यू करा सकता है।
Twitter पर एक कैंपेन चलाया जा रहा है जिसमें MPPSC 2019 लापता के नाम से कैंपेन चलाया जा रहा है, जिसमें लगभग पचास हज़ार विद्यार्थियों ने साथ दे दिया है अभी तक और ये कैंपेन लगातार जारी है सर। और नेयू नामक एक संगठन है वो भी इसमें साथ आ रहा है सर, और हमें लगता है कि जल्द से जल्द आयोग को इस पर स्पष्टीकरण देना चाहिए सर।